Welcome back to I S Ansari channel और एक बार फिर आपको बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल I S Ansari में। और यहाँ पर दोस्तों आपके सेकंड पेपर की जो क्लासेस हैं वो लगातार आपको रात नौ बजे से देखने के लिए मिल रही हैं। तो जितने भी नए भाई बहन हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें और इस वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दें। और इससे पहले की क्लास अगर अभी तक आपने अटेंड नहीं की हैं तो सारी क्लासेस आपको यहाँ पर यूट्यूब चैनल पर जाएंगे तो यूट्यूब चैनल पर अलग-अलग सब्जेक्ट वाइज जो प्लेलिस्ट हैं वो आपको मिल जाएंगी। आपको जिस सब्जेक्ट की भी प्रीवियस क्लासेस देखनी है, ठीक है, उस सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट को आपको ओपन कर लेना है, जिसमें आपको सारी क्लासेस जो हैं वो आसानी से देखने के लिए मिल जाएंगी। तो चलिए दोस्तों आज की इस क्लास को यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। और अगर आपका कोई सवाल है तो नीचे comment बॉक्स में ज़रूर टाइप कीजिए। और सबसे पहला सवाल आज की इस क्लास का आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है। इससे पहले के क्वेश्चन आपको करा दिए गए। प्रश्न संख्या टेन दस, शिक्षकों के प्रशिक्षण पर बोर्ड के विचार आपको स्पष्ट करना है। तो भारत में शिक्षकों के लिए जो प्रशिक्षण है वो सुविधाओं का नितांत अभाव है। इसके अलावा शिक्षा की संतोषजनक प्रगति के लिए आवश्यक था कि इस दिशा में कुछ ठोस कदम उठाए जाएं, ठीक है। इसलिए घोषणा पत्र में ये इच्छा प्रकट की गई, क्या प्रकट की गई घोषणा पत्र में ये इच्छा प्रकट की गई कि हमारी ये इच्छा है कि भारत की प्रत्येक प्रेसिडेंसी में प्रशिक्षण विद्यालय और अध्यापकों की कक्षाएं अतिशीघ्र स्थापित की जाएं, ठीक है। जो बोर्ड का घोषणा पत्र था उसमें इसने ये इच्छा प्रकट की भारत की प्रत्येक प्रेसिडेंसी, प्रत्येक प्रेसिडेंसी, हर प्रेसिडेंसी में एक प्रशिक्षण विद्यालय हो और अध्यापकों की कक्षाएं अतिशीघ्र जो है वो जल्द से जल्द जो है वो स्थापित की जाएँ, ठीक है। इसके बाद अगला सवाल यहाँ पर आपको देखने के लिए मिला है व्यावसायिक शिक्षा, ठीक है, प्रोफेशनल कोर्सेज जो होते हैं व्यावसायिक शिक्षा। तो व्यावसायिक शिक्षा के बारे में बोर्ड के विचार आपको स्पष्ट करना है। सन अठारह सौ चौवन के घोषणा पत्र को इस बात का श्रेय भी सर्वप्रथम दिया जाता है कि अब भारतीयों को भिन्न भिन्न व्यवसायों की शिक्षा देने की आवश्यकता महसूस की गई है और ये सिफारिश की गई कि शिक्षण संस्थाओं की स्थापना की जाए, जो स्कूल कॉलेज हैं वो खोले जाएं, जिनमें भारतीयों को जीवन के विभिन्न क्षेत्रों के लिए व्यवहारिक रूप से उपयोगी शिक्षा दी जाए, जो उनके व्यवहारिक रूप में काम आ सके। तो ये आपका अगला सवाल हो गया। इसके बाद आपका अगला सवाल है हंटर आयोग के देसी शिक्षा से जुड़े प्रस्ताव लिखिए। जो हंटर आयोग गठित किया गया था उस आयोग के देसी शिक्षा से जुड़े जो प्रस्ताव है वो यहाँ पर बताना है। तो आयोग ने देसी विद्यालयों का, शिक्षालयों का, जो भी आप कह सकते हैं, ठीक है, तो देसी शिक्षालयों का तात्पर्य भारतवासियों द्वारा भारतीय प्रणालियों के आधार पर संचालित स्कूलों से किया। इनको नए सांचे में सम्मिलित करने के लिए स्कूलों के विकास और संरक्षण की सिफारिश की। अनंत काल की बाधाओं और कठिनाइयों का सामना करते हुए भी देसी स्कूल आज तक जीवित हैं। जो आप देख रहे हैं ये उनकी सजीवता, सर्वप्रियता का घोतक है। इसके बाद यहाँ आगे बताया गया है, आगे आप देख पा रहे होंगे, आयोग ने यह भी कहा कि देसी स्कूल को यदि सरकार सुझावों के अनुसार स्वीकार कर लेती है और सहायता देती है तो अवश्य ही उनकी शिक्षा प्रणाली में भी सुधार की आशा की जा सकती है और इस प्रकार से सरकार के द्वारा संचालित राष्ट्रीय शिक्षा में एक महत्वपूर्ण स्थान की पूर्ति कर सकते हैं देसी स्कूल, ठीक है, जो देसी शिक्षालय या विद्यालय।
देसी स्कूलों के महत्व को स्वीकार करते हुए कमीशन ने निम्नलिखित सुझाव भी दिए। पहले सुझाव दिया था कि उच्च और निम्न सभी प्रकार के देसी विद्यालयों को सरकार प्रोत्साहन दे, ठीक है। इसके अलावा दूसरा था, देसी पाठशालाओं में प्रवेश पाने के लिए किसी भी प्रकार का बाउंडेशन यानी कि जो प्रतिबंध है वो ना लगाया जाए। इसके बाद तीसरा था, सरकार के द्वारा उनके पाठ्यक्रम में किसी भी प्रकार का जो हस्तक्षेप है वो ना किया जाए। जिस तरह से वो शिक्षा देना चाहते हैं देसी विद्यालय वो उस तरह से दे सकते हैं, इसकी उन्हें छूट दी जाए। पाठ्यक्रम में उपयोगी विषयों को शामिल करने के लिए सरकार विशेष सहायता दे, ठीक है, यहाँ पर हेल्प करे। इसके अलावा पांचवा है, देसी विद्यालयों के अध्यापकों के प्रशिक्षण का उचित प्रबंध हो, ठीक है, जो प्रबंधन किया जाए अध्यापकों के प्रशिक्षण के लिए। इसके अलावा विद्यालय के निर्धन छात्रों को छात्रवृत्ति दी जाए यानी कि scholarship दी जाए। उस समय ये सारी चीज़ें बताई गई। स्वेच्छापूर्वक संचालन भार नगर पालिकाओं अथवा जिला परिषदों को सौंप दें। इसके अलावा अंत में परीक्षाफल के अनुसार आर्थिक सहायता भी दी जाए, ठीक है, यहाँ पर विद्यालयों को और बच्चों को, ठीक। इसके बाद आपका अगला सवाल, अगले सवाल में आपसे ये पूछा जा रहा है कि माध्यमिक शिक्षा के दोषों को दूर करने के लिए हंटर आयोग ने क्या सुझाव दिए। जो माध्यमिक शिक्षा थी उस माध्यमिक शिक्षा के दोषों को दूर करने के लिए हंटर आयोग ने क्या क्या सुझाव दिए थे। तो माध्यमिक शिक्षा की ओर माध्यमिक शिक्षा की ओर प्राथमिक शिक्षा की अपेक्षा कम ध्यान दिया गया, माध्यमिक शिक्षा की ओर कम ध्यान दिया गया प्राथमिक शिक्षा की अपेक्षा, ठीक है। उसके गुणों और दोषों को दूर करने के लिए आयोग ने निम्नलिखित सुझाव दिए। पहले सुझाव था विद्यालयों को सरकार की ओर से मदद अनुदान दिया जाना चाहिए, जैसे कि अभी दिया जाता है। इसके अलावा प्रत्येक जिले में एक से अधिक राजकीय विद्यालय ना खोले जाएँ। ये प्रत्येक जिले में एक से अधिक राजकीय विद्यालय यानी कि एक जिले में एक ही गवर्नमेंट स्कूल हो, ऐसा सुझाव दिया। इसके अलावा तीसरा है विद्यालय के भवन निर्माण, विज्ञान सामग्री, पुस्तकालय, फर्नीचर आदि के लिए सरकार के द्वारा आर्थिक अनुदान दिए जाएँ, ठीक है। इसके बाद अगला सवाल है सरकारी स्कूलों को धीरे धीरे प्राइवेट स्कूलों में परिवर्तित कर दिया जाए। यहाँ पर ये हंटर आयोग ने सुझाव दिए थे, जो सरकारी गवर्नमेंट स्कूल थे उन्हें प्राइवेट स्कूलों में परिवर्तित किया जाए, ऐसे सुझाव दिए गए थे। उस समय देश के किसी भी भाग में अंग्रेजी स्कूलों को खोलने की जरूरत होने पर सहायक अनुदान प्रणाली के आधार पर अंग्रेजी स्कूल खोले जाएँ। अगला पॉइंट यहाँ बताया गया माध्यमिक शिक्षा का जो भार है वो सरकार को अपने हाथों में ना लेकर सुयोग्य भारतीयों के हाथों में दिया जाए। इसके अलावा अगला सवाल, अगला यहाँ पर पॉइंट है बालकों को एक कक्षा से दूसरी कक्षा में तरक्की के लिए विद्यालय के अधिकारियों को पूरा अधिकार दिया जाना चाहिए ताकि बच्चे दूसरी कक्षा में एंट्री कर सकें। अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, आपसे यह पूछा जा रहा है कि लॉर्ड कर्जन के शिक्षा संबंधी सुझावों पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखे। लॉर्ड कर्जन जो शिक्षा संबंधी सुझाव दिए थे उन पर यहाँ पर आपको टिप्पणी लिखना है। तो कठोर और निरंकुश शासक था एक, ठीक है, क्या नाम था इसका, लॉर्ड कर्जन। तो कर्जन का राष्ट्रीय आंदोलन का विरोध हो, विरोधी होना नितांत स्वाभाविक था और इसका भारतीयों द्वारा उससे घृणा किया जाना भी स्वाभाविक था। ये व्यक्ति भारतीयों से घृणा करता था और जो यहाँ पर राष्ट्रीय आंदोलन था इससे भी कहीं ना कहीं ये जलता था, यानी कि विरोध करता था। लॉर्ड कर्जन का भारतीय शिक्षा पर क्या प्रभाव पड़ा इस पक्ष के अंतर्गत आती है, ठीक है, किस पक्ष के अंतर्गत आती है यहाँ पर हम बात करेंगे।
इसमें आगे क्या बताया गया देख लेते हैं। कर्जन की असाधारण विद्वता और इस विद्वता के फलस्वरूप शिक्षा में उसकी अभिरुचि, वह अंग्रेजी का उतना ही धुरंधर विद्वान था जितना कि मैकाले, ठीक है। नूरुल्ला व नायक के अनुसार बताया गया कि कर्जन ने, लॉर्ड कर्जन ने श्रेष्ठतर मानसिक क्षमता का कोई वायसराय भारत में उस समय तक कभी नहीं आता। कर्जन से श्रेष्ठता, ठीक है, कर्जन से उच्च मानसिकता क्षमता का, उच्च मानसिक क्षमता का कोई भी वायसराय उस समय तक भारत में नहीं आया था। कर्जन में प्रशासकीय क्षमता और मानसिक योग्यता का सजीव सम्मिश्रण था। इस सम्मिश्रण के कारण उसकी यह धारणा थी कि शिक्षा में सुधार करके ही प्रशासन में सुधार किया जा सकता है। शिक्षा के विभिन्न अंगों में सुधार करने के विचार से पहले शिमला शिक्षा सम्मेलन का स्वयं सभापतित्व किया उसने। इसके बाद उसके पश्चात उसने भारतीय विश्वविद्यालय आयोग की नियुक्ति भी की और उसके बाद भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम पारित करवाया और शिक्षा नीति संबंधी सरकारी प्रस्ताव भी पारित करवाया, ठीक है। लॉर्ड कर्जन ने ये सारी चीज़ें आपको याद रखना है। इसके बाद आपका अगला सवाल, अगले सवाल में आपसे ये पूछा जा रहा है कि भारतीय विश्वविद्यालय आयोग 1902 की नियुक्ति के क्या कारण थे, यानी कि भारतीय विश्वविद्यालय आयोग जो 1902 में नियुक्त किया गया था, बनाया गया था, इस क्यों नियुक्त किया गया था, तो इसके चार मुख्य कारण थे। पहला आपका विश्वविद्यालयों से संबद्ध कॉलेजों की संख्या में अति तीव्र वृद्धि होने के कारण विश्वविद्यालयों पर इतना कार्यभार हो गया था कि वह अपने कर्तव्यों को कुशलता से पालन नहीं कर सकते थे। फलस्वरूप कॉलेजों का शिक्षण स्तर निम्न स्तर निम्न हो गया था, यानी कि जो स्तर था, जो लेवल था वो डाउन होता जा रहा था यूनिवर्सिटीज़ का। इसके बाद पंजाब विश्वविद्यालय के अतिरिक्त भारत के सभी विश्वविद्यालयों का संगठन लंदन विश्वविद्यालय को आदर्श मानकर किया गया था। इसके अलावा लंदन विश्वविद्यालय का सन अठारह सौ अट्ठानवे में पुनर्गठन हो गया था, अतः भारतीय विश्वविद्यालयों को उनके फल, उसके फल उसके अनुरूप परिवर्तित किया जाना आवश्यक था। इसके बाद तीसरा नंबर पॉइंट यहाँ पर बताया गया है कि विश्वविद्यालय केवल परीक्षा लेने और मान्यता देने का कार्य करते थे, उनमें शिक्षण की जो उनका मुख्य कार्य था कोई व्यवस्था पहले नहीं थी। पहले क्या होता था, यूनिवर्सिटी केवल आपकी मार्कशीट डिग्री जो थी वो जारी करती थी और उनमें पहले पढ़ाई वगैरह नहीं होती थी, जैसे कि अभी यूनिवर्सिटीज़ में आपको रेगुलर क्लासेस देखने के लिए मिलती हैं। इसके बाद अगला यहाँ पर पॉइंट बताया गया कि सीनेट के सदस्यों की संख्या आवश्यकता से अधिक थी और उनमें विश्वविद्यालय के शिक्षकों का उचित प्रतिनिधित्व भी नहीं होता था, जबकि संख्या उनकी अधिक थी। तो ये चार पॉइंट जो हैं वो यहाँ पर बताए गए हैं। आदर्श को, उपयुक्त आदर्शों को प्राप्त करने और कॉलेजों और विश्वविद्यालयों में आवश्यक सुधार करने के लिए लॉर्ड कर्जन ने 27 जनवरी सन 1902 को भारतीय विश्वविद्यालय आयोग, ठीक है, क्या भारतीय विश्वविद्यालय आयोग, ये यहाँ पर नियुक्ति की भारतीय विश्वविद्यालय आयोग की। अगला सवाल आपके सामने स्क्रीन पर है, पूछा जा रहा है कि गोखले द्वारा, गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा प्रस्तावित विधेयक के प्रमुख तथ्य बता दीजिए। तो यहाँ पर प्रमुख तथ्य निम्नलिखित है। अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा उन्हीं स्थानों पर लागू की जाए जहाँ पर एक निश्चित संख्या में बालक शिक्षा ग्रहण कर रहे हों। इसके अलावा गवर्नर जनरल को अधिकार होगा कि वह ये प्रतिशत निश्चित कर सकता है कि, ठीक है, एक निश्चित संख्या, ठीक है, वो किसको, गवर्नर जनरल को अधिकार होगा कि किस निश्चित संख्या में प्राथमिक शिक्षा अनिवार्य की जाए किन स्थानों पर, ठीक है। इसके अलावा दूसरा है, सरकार की स्वीकृति के बाद ही संस्थाएं उक्त नियमों को लागू कर सकती हैं, यानी कि सरकार की परमिशन के बाद ही जो नियम है वो लागू की जाए। अगला पॉइंट है, स्थानीय संस्था को ये अधिकार होगा कि इन नियमों की वह चाहे पूरे क्षेत्र में लागू करें या किसी भी एक भाग में, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आगे बताया गया है कि जहाँ पर ये अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा का नियम लागू होगा वहाँ छः से दस वर्ष तक के बालकों के लिए प्राथमिक शिक्षा जरूरी होगी, यानी कि कंपलसरी होगी। जिसके अभी यहाँ पर देख लीजिए छः से चौदह वर्ष की आयु वर्ग के बच्चों के लिए फ्री और निःशुल्क शिक्षा जो है, निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का जो प्रावधान है वो गवर्नमेंट ने कर रखा है। इसी तरह से अगला सवाल पॉइंट है, नियम का उल्लंघन करने वाले अभिभावकों को दंडित भी किया जाएगा। बालिकाओं के लिए धीरे भी धीरे धीरे प्राथमिक शिक्षा जरूरी कर दी जाएगी, यानी कि गर्ल्स एजुकेशन को भी यहाँ पर इंपॉर्टेंस दी गई। एंड नेक्स्ट पॉइंट है, स्थानीय संस्थाएं यदि उचित समझती हैं तो वह शिक्षा संबंधी कर भी लगा सकती हैं। जो स्थानीय संस्थाएं हैं, उस क्षेत्र की संस्थाएँ यदि वो उचित समझती हैं तो वह उस पर टैक्स भी लगा सकती हैं, किस पर, एजुकेशन पर, ऐसे सुझाव दिए गए उस समय। इसके बाद अगला पॉइंट है बताया गया, यदि अभिभावक की मासिक आय सौ से कम हो तो उस बालक से शुल्क ना लिया जाए। यदि किसी भी अभिभावक की मासिक आय महीने की आय, ठीक है, महीने की जो उसकी आमदनी हो वो सौ रुपये से अगर कम हो तो उस बच्चे से शुल्क ना लिया जाए, ठीक है। इसके अलावा अगला पॉइंट बताया गया कि अधिनियम में व्यय के विषय में ये उल्लेख किया गया था कि प्राथमिक शिक्षा का व्यय भार स्थानीय बोर्डों में सरकार द्वारा उठाया जाए, लेकिन सरकार कम से कम दो बटे तीन भाग व्यय वहन करेगी, ठीक है। यहाँ पर यह भी बताया गया कि कम सरकार कम से कम दो से तीन बटे भाग तो व्यय वहन करना ही होगा। इसके अलावा जनमत में क्या बताया गया, जनमत देख लेते हैं। विधेयक को सारा धारा सभा में प्रस्तुत करने के बाद जनसाधारण के मत के लिए स्थानीय सरकारों, विश्वविद्यालयों विश्वविद्यालयों और अन्य व्यक्तिगत संस्थाओं में भेजा गया। देश के चारों कोनों में बहुतायत से इस विधेयक का स्वागत भी किया गया और भारतीय नेताओं ने तो इस बिल का दिल से स्वागत करते हुए इसके समर्थन का प्रयत्न भी किया, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें बताई गई हैं यहाँ पर, ये आपको याद रखना है। इसके बाद आपका अगला सवाल है, अगले सवाल में आपसे ये पूछा जा रहा है कि गोपाल कृष्ण गोखले का प्राथमिक शिक्षा सभी को सुलभ कराने में क्या योगदान रहा। गोखले ने, कृष्ण गोखले, गोपाल कृष्ण गोखले प्राथमिक शिक्षा सभी को सुलभ कराने में इनका क्या योगदान रहा। तो गोखले ने सन उन्नीस सौ दस में ईस्वी में विधानसभा के सामने ये प्रस्ताव रख दिया कि ये जो सभा प्रस्ताव करती है कि संपूर्ण देश में प्राथमिक शिक्षा को निःशुल्क और अनिवार्य बनाने का कार्य आरंभ कर दिया जाए, ठीक है। ये देख सकते होंगे उस समय से ये सारी चीज़ें जो हैं वो लोगों के दिमाग में चल रही थी कि जो प्राथमिक शिक्षा है वो अनिवार्य की जाए और निःशुल्क अनिवार्य की जाए। इस कार्य के लिए सरकारी और गैर सरकारी लोगों का एक आयोग शीघ्र ही बने जो निश्चित उपायों की उपायों को तैयार करे। आगे इसमें बताया गया कौन कौन से उपाय बताए गए आप समझ सकते हैं। प्राथमिक शिक्षा जहाँ अनिवार्य होगी वहाँ पर पहले ही तैंतीस प्रतिशत बच्चे शिक्षा ले रहे हैं, ठीक है। ऐसी जगहों पर प्राथमिक शिक्षा अनिवार्य की जाए। ऐसी शिक्षा छः से दस वर्ष के बालक के लिए ही होगी, ना कि बालिकाओं के लिए। यहाँ पर बालिकाओं का जिक्र नहीं किया गया, ये एक गलत पॉइंट था, ठीक है, ये एक निगेटिव पॉइंट आप कह सकते हैं। इस शिक्षा का भार स्थानीय संस्था में प्रांतीय सरकार एक अनुपात दो के अनुपात में वहन करें, ठीक है। इसके बाद दूसरा, माध्यमिक शिक्षा से आप क्या समझते हैं। यहाँ पर अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि व्हाट इज़ माध्यमिक शिक्षा, ठीक है।
माध्यमिक शिक्षा, माध्यमिक शिक्षा के बारे में बताना। औपचारिक शिक्षा की अवधि को मुख्यतः दो स्तरों में बांटा जा सकता है, स्कूल स्तर की शिक्षा तथा उच्च स्तर की शिक्षा। स्कूल स्तर की शिक्षा को भी तीन भागों में बांटा जा सकता है, पूर्व प्राथमिक, प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा, ठीक है। नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ तक आपकी जो है माध्यमिक शिक्षा रहती है। स्कूल शिक्षा के ये तीन भाग बच्चों के विकास को तीन अवस्थाओं, शिशुकाल, बाल्यावस्था और किशोर अवस्था के अनुकूल है। माध्यमिक शिक्षा को हम किशोरों की शिक्षा भी कह सकते हैं। स्कूल जो किशोर अवस्था तक के बच्चों को शिक्षा का प्रबंध करते हैं उन्हें माध्यमिक स्कूल कहा जाता है। उन्नीस सौ साठ के बंगाल माध्यमिक शिक्षा अधिनियम के अनुसार माध्यमिक शिक्षा से जो अभिप्राय है वो है उन बच्चों की शिक्षा से जो प्रारंभिक शिक्षा प्राप्त कर चुके हैं, ठीक है। कैसी शिक्षा? जो प्रारंभिक शिक्षा प्राप्त कर चुके हैं और अब माध्यमिक शिक्षा प्राप्त करना चाहते हैं, उनमें साधारण तकनीकी, औद्योगिक, कृषि संबंधी और व्यापारिक शिक्षा भी सम्मिलित है। इसके बाद यहाँ बताया गया कि माध्यमिक शिक्षा किसी विशेष प्रकार की शिक्षा नहीं है, ये तो स्कूल शिक्षा का एक स्तर है। पूर्व प्राथमिक और प्राथमिक अथवा माध्यमिक में विभाजन रखा, ऐच्छिक तथा परिवर्तनशील, ठीक है। हमारे देश में स्कूल शिक्षा के प्रति निश्चित नीति के अभाव के कारण विभिन्न राज्यों में माध्यमिक शिक्षा की अवधि एक समान नहीं है। कई राज्यों में प्रारंभिक तथा माध्यमिक शिक्षा के बीच मिडिल स्टेज भी है। यदि हम प्राथमिक शिक्षा के बाद की शिक्षा का माध्यमिक शिक्षा मान लें तो हम मिडिल स्टेज को भी इस माध्यमिक शिक्षा में सम्मिलित कर सकते हैं। पर यदि मिडिल स्टेज को उच्चतर माध्यमिक प्रारंभिक उच्चतर प्रारंभिक शिक्षा कहा जाए तो माध्यमिक शिक्षा जो है वो मिडिल स्टेज के बाद होती है। इसके बाद यहाँ आगे बताया गया कि भारतीय शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ के अनुसार माध्यमिक शिक्षा सात या आठ वर्ष की शिक्षा के बाद आरंभ होनी चाहिए। पंजाब, हिमाचल तथा हरियाणा में पाँच वर्ष की आरंभिक शिक्षा के बाद माध्यमिक शिक्षा शुरू हो जाती है। माध्यमिक शिक्षा हाई स्कूल में पाँच वर्ष की तथा हायर सेकेंडरी स्कूल में छः वर्ष की आपकी रहती है। इसके बाद अगला सवाल बीस नंबर सवाल आपसे यहाँ पर ये पूछा जा रहा है कि बताइए उत्तर प्रदेश सरकार ने शिक्षा के सार्वजनिकरण हेतु बाल अधिकारियों की क्या घोषणा की, ये बताइए। राज्य परियोजना कार्यालय उत्तर प्रदेश द्वारा सभी के लिए शिक्षा परियोजना तथा निदेशक उत्तर प्रदेश द्वारा शिक्षा के सार्वजनिकरण हेतु बाल अधिकारियों की ये जो घोषणा है वो की गई है। छः से चौदह वर्ष के सभी बच्चों की शिक्षा निःशुल्क रहेगी। अगला पॉइंट है एक से आठ तक सभी बच्चों को फ्री किताबें दी जाएंगी। प्राथमिक स्कूल के सभी बच्चों को पूर्व निर्धारित मेनू के अनुसार पका पकाया भोजन, जिसे आप एम डी एम बोलते हैं यानी कि मिड डे मील कहते हैं, ये भी मिलेगा भैया। अगला पॉइंट यहाँ पर बताया गया कि गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के लिए प्रत्येक विद्यालय के शिक्षकों पर दो शिक्षा मित्रों की तैनाती होगी। अगला पॉइंट है शैक्षिक दृष्टि से पिछले विकास खंडों में कक्षा एक से पाँच तक की सभी बालिकाओं को निःशुल्क यूनिफॉर्म भी मिलेगा। अगला पॉइंट है अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्ग के बालकों को छात्रवृत्ति के रूप में कक्षा एक से पाँच तक तीन सौ रुपये वार्षिक दिए जाएंगे और छः से आठ तक चार सौ अस्सी रुपये जो है वो वार्षिक दिए जाएंगे। इसके बाद यहाँ अगला पॉइंट बताया गया। अगला पॉइंट यहाँ पर आपको बताया गया कि विद्यालय के रखरखाव के लिए पाँच हज़ार प्रति विद्यालय वार्षिक अनुदान भी दिया जाएगा। विद्यालयों को पाँच हज़ार रुपये वार्षिक अनुदान भी दिया जाएगा। अगला पॉइंट है, विद्यालय विकास अनुदान के रूप में दो हज़ार रुपये वार्षिक भी दिए जाएंगे। विद्यालय विकास अनुदान के रूप में दो हज़ार रुपये एक्स्ट्रा दिए जाएंगे अलग से। विद्यालय के प्रबंध में ग्राम शिक्षा समिति के माध्यम से जनप्रतिनिधियों और अभिभावकों की भी उसमें सहमति होगी, ये आपको याद रखना। तो दोस्तों ये आपकी आज सेकेंड क्लास थी लघु उत्तरीय प्रश्नों की। अगर कोई भी आपको जानकारी चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करें, इस वीडियो को शेयर जरूर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। जो नए भाई बहन हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे जुड़ जाएं। अदर सारे first paper, second paper, third paper और फिफ्थ पेपर की क्लासेस आपकी लगातार चल रही हैं, तो सारी क्लासेस को आप चैनल पर जाकर देख लीजिए। बाकी दोस्तों आज की इस क्लास में यहीं पर समाप्त कर सकते हैं। हमसे जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much for connecting with us.